सच्ची महवथ एक बार पती पत्नी में छोटी सी बात में जगरा हो गया गर्मियों की रात थे वो दोनों अपने अपने जगाबल सो गई आधी रात को पती को प्यास लगी पती ने खुद उसकर पानी पिया अचानक उसने मुढ कर देखा बीवी उसे गुसे में देख रही थी और बोली आपने पानी खुद क्यों पिया पती ने भी गुसे से जवाब दिया हाथ पाव सलामत है खुद पी सकता हो बीवी ने करीब आकर पती का कोलर पगल लिया और बोली एक बात और से सुनो मेरी लड़ाई अपने जगा लेकिन मैं अपना हख और फुशी छिनने नहीं दूँगे पता है आपको पाने पिलाते हुए मुझे कितनी फुशी होती है बले ही बात्चित बंद क्यों ना हो लेकिन पाने आप खुद नहीं पियेंगे पती ने उसे गले लगया और जगड़ा खत्मा कर दिया और फिर दस साल बाद जब रात को तीन बज़े पती पानी पिने के लिए उखता है तो दीवार पर लगी बीवी की खुब सुरत तस्विर को देखका आपको से पानी बहने लगता है और बीवी आपको से तस्विर को हाथ लगाता है उसे अपनी बीवी की एक बात आयाद आ जाती है वो कहती थी महबद मर नहीं सकती दोस्तों अपने करीब लोगों की कदर कीजिए क्या पता वक्त कब बदल जाए